हाई टेक हुई मुरादवाद की सदर कोतवाली दो तीन सालों से उत्तर प्रदेश की योगी सरकार पुलिस को हाई टेक करने में लगी है जहां EFIR की शुरुवात की गई है तो वहीं पुलिस थानों के भी जिर्नोदर किया जा रहा है इसी कड़ी में सदर कोतवाली का भी काया कल्प किया गया है अगर मुरादवाद की बिहास देखा जाए तो वो सौ साल से ज्यादा पुराना है इसका उद्गहाटन करने के बाद SSP ने बताया कि कोतवाली को पूरी तरह से हाई टेक किया गया है क्योंकि इस चेत्र में व्यापारी वर्ग है और घनी आबादी है इसलिए क्षेत्र के मुख्य चौराहों पर CCTV टीवी कैमरे लगाए गये हैं और दैनिक कारे को भी कंप्यूटराइज किया गया है तो सौ साल से ज़्यादा की पुरानी मिल्णी है और यहाँ पर इसमें इस्पेक्टर यहाँ पर रैसे चो चेट्वियों मुने इंट्रेस दिखाया यहाँ के व्यापारी आमनागरिक बह पुराना व्यस्त घना व्यापारी के लाका है इसके सभी छेत्रों को सभी रोडों को व्यापत रूप से कवर किया गया यह कैमरे हाई रिजलूशन है अगर हम किसी भी इमेज को देख रहे हैं उसमें चेहरे में बहुत सफाई से पैचार में बलर्ट नहीं हो रहे हैं और चलती भी गाड़ी में वायरलेस भी हो सकते हैं तो ऐसे में पूरे एरिया में कानून व्यस्ता में भी और अपराद नियंत्रण में भी यह बहुती महत्रपून अधुक्रब्दी है जिसको यहां के प्रभारी निरिच्छा को और सर्क्रट आफिसर ने इंडर्स लेकर क आम नागरिकों के सयोग से इसको कराया पुरारी कोतवाली बिल्डिंग बहुत भव्य है लेकिन इधर भी जिन शिन हो गई थी तो उसका भी जिन अधार कराया खास तोर पर वह सुझा है जनसे नागरिकों को लाब मिल सके हैं एल्प डेस्क पासपोर्ट डेस्क जो शिकाय अधित फ्लेक्सी और बोर्ड रोटेशनल रोटेटिक बोर्ड इनों लगाये हैं